नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो वीडियो है कैटालिस्ट रिकॉर्ड्स का और इसका टाइटल है MRF becomes the first Indian stock to hit the price of 1 lakh rupees. तो जैसा कि आप सबको पता है कि एमआरएफ जो है हमारा ब्रांड जो है इंडिया का, उसके एक शेयर की कीमत हो गई है 1 लाख रुपए और ये पहला शेयर है, पहला इंडियन स्टॉक है जो इस प्राइस पर पहुंचा है। तो आप समझिए कि इंडस्ट्री पर लोगों का भरोसा कितना है। और एमआरएफ नॉर्मली हमने देखा है कि टायर बनाती है और टायर की कंपनी है। तो चलिए भाई देखते हैं कि इस पर पाकिस्तान के लोग क्या कह रहे हैं।
क्या करते हैं सर आप?
I am a corporate lawyer और शोबा वकालत से हमारा ताल्लुक़ है और बस इसी चीज़ में जो है वो सर्वाइव कर रहे हैं।
सही। लाइफ कैसी जा रही है पाकिस्तान?
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत करम है, बहुत करम।
इधर वैसे हर दूसरे बंदे से पूछें तो वो कहता है मर गए और हालात बहुत बुरे हैं। क्या आप भी हालात के मतलब आपको हालात इफ़ेक्ट कर रहे हैं?
सर बिल्कुल, अगर मैं बाइक पे हूँ, मैं गाड़ी वाली को देखूँगा तो डेफिनेटली मेरे हालात बुरे होंगे, लेकिन अगर मैं साइकिल वाले को देखूँगा या पैदल वालों को देखूँगा तो मैं सुकून में रहूँगा, अल्लाह का शुक्र अदा करूँगा।
सही। मेरा आज का आपसे क्वेश्चन ये है, एमआरएफ इंडियन एक कंपनी है, उसके शेयर की प्राइस जो है पर शेयर प्राइस एक लाख तक चली गई है। बहैसियत पाकिस्तानी किस तरीके से देखते हैं? अगर मैं स्टॉक मार्केट की आपसे बात करूं, कितना काम कर रहा है भारत और हम कहां पर स्टैंड कर रहे हैं?
सर बेसिकली जहाँ तक बात करूँ काम करने की, तो काम में तो हम आलसी बिल्कुल नहीं हैं। काम तो हम कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, जो हुनर हमारे पास है वो बाकियों के पास नहीं है। लेकिन बात सिर्फ इतनी कि हमें अवेयरनेस की ज़रूरत है। स्टॉक मार्केट उनका भी है, हमारा भी है, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि हमें उसको प्रॉपरली यूटिलाइज़ करना चाहिए और गवर्नमेंट को हमें इस चीज़ में जो है फैसिलिटेट करना चाहिए।
अजी 75 ईयर से वकील साहब हुनर कहाँ छुपा रखा है आपने? 75 ईयर से आपकी कंट्री में क्या एक बाइक का इंजन बनता है? कार और रेलवे इंजन और ट्रक के इंजन और बसों के इंजन ये तो छोड़ दो, एक बाइक का इंजन बना पाए हैं आप? आज भी जो आपके यहाँ बाइकें चलती हैं सेवेंटीज और वो जो भी हैं, वो हमारे यहाँ 15-20 साल पहले रिटायर कर दी गई, स्क्रैप में भेज दी गई, कोई नहीं चलाता हमारे यहाँ वो बाइक। अब लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वाली बाइक्स आ गई हैं। और आप बात करते हैं कि हुनर आप में बहुत है। हाँ, हुनर आप में बहुत है, बेईमानी करने का, आ, साजिशें करने का, दूसरे की टांग खींचने का, दूसरे को नीचा दिखाने का, ये बड़ा हुनर है। और बातें करने के लिए भी हुनरमंद होना जरूरी है, तो वो भी हुनर आप लोगों में बहुत ज्यादा है कि बातें बस हवा हवाई कर लो, रिजल्ट क्या होता है ये आप लोगों को नहीं दिखता। अगर वाकई आप लोग हुनरमंद होते, वाकई आप लोगों में हुनर होता, तो आज पाकिस्तान में कुछ ना कुछ तो एक सेक्टर ऐसा होता, कोई ना कोई एक सेक्टर ऐसा होता जो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा होता, इंटरनेशनल टेररिज्म एक्सपोर्ट करने के अलावा जो आपकी आईटी है जो एक्सपोर्ट करती है। और हां, इससे याद आया भाई, ग्रीस ने 8 या 9 और पाकिस्तानियों को पकड़ा है।
टेरर प्लॉटिंग के मामले में। तो इंडिया अगर कहता है ना कि पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान भी आईटी एक्सपोर्ट करता है, लेकिन इंटरनेशनल टेररिस्ट एक्सपोर्ट करता है वो। और ग्रीस में पकड़े गए हैं आठ या नौ पाकिस्तानी, वो आतंकवादी साजिश कर रहे थे। अब बताइए, तो बात सही साबित हुई कि नहीं इंडिया की? और आप लोग खामखा हमारे ऊपर आरोप लगाते रहते हैं कि झूठ बोलता है, झूठ बोलता है। अरे ग्रीस वाले पगला गए हैं, ग्रीस की जो एजेंसी है, ग्रीस की जो पुलिस है, वो सब अकल के अंधे हैं, उनको सिर्फ पाकिस्तानी नजर आ रहे हैं। टेरर प्लॉटिंग में पकड़े गए हैं पाकिस्तानी वहां पे। अब देखिए,
हम दिन ब दिन, जैसे कि अभी आपको पता है कि डॉलर्स के रेट बहुत हाई हैं, तो अगर हम इसमें थोड़ी सी इंपोर्ट को ऑन करें, क्योंकि कोविड की वजह से बड़ा मामला ख़राब हुए हुए थे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट स्टार्ट हो जाएगी तो हमारी स्टॉक एक्सचेंज भी थोड़ी सी बूस्ट करेगी, और स्टॉक एक्सचेंज बूस्ट बूस्ट करने से बिज़नेस कम्युनिटी को फ़ायदा होगा, जिसकी बेसिस पे हमारी इकोनॉमी जो है वो कुछ बेटर हो जाएगी।
सर क्या वजह है किसी भी शोबे को आप उठा के देख लें, आप ऑटोमोबाइल सेक्टर के ऊपर बात
लेकिन क्या स्टॉक एक्सचेंज में जो कमाई होती है, क्या वो हराम की कमाई नहीं है क्या? आपके यहां तो कहा जाता है कि भाई सूद हराम है, सूद हराम है, तो स्टॉक एक्सचेंज में तो वो इंटरेस्ट ही आता है, सूद ही आता है, और क्या आता है? एक तरह का जुआ है वो। तो आपके यहां तो कहते हैं कि जी सब हराम है, सूदी निजाम हटा देना चाहिए, इसी वजह से पाकिस्तान की दिक्कत हो रही है। तो भाई मुझे तो लगता है कि जो भी छोटा मोटा एक छोटा सा, जैसे हमारे यहाँ चाय की टपरी होती है ना, वैसे ही आपके यहाँ पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज है, चाय की टपरी की तरह। हमारे यहाँ जो होती है चाय की टपरी, मुझे लगता है कि इंडिया वाले ये बात समझ गए होंगे कि मैं क्या कह रहा हूँ। <laughs> तो बंद करो यार उसको, किस बात का स्टॉक एक्सचेंज? वो तो गैर इस्लामी हुआ ना भाई स्टॉक एक्सचेंज। इंटरेस्ट आता है, जुआ उसमें होता है, बैंकिंग सिस्टम भी आप कहते हैं कि सूदी निजाम यार चलना नहीं चाहिए, तो गैर इस्लामी है। ये जल्दी हटाइए ये लोग, नहीं तो प्रॉब्लम खत्म नहीं होगी आप लोगों की। स्टॉक एक्सचेंज बंद कर दीजिए, बैंकों से सूद हटवा दीजिए, एकदम हटवा दीजिए, और एकदम आपका सब कुछ सही हो जाएगा। मैं बता रहा हूं आपको, आप लोग मान ही नहीं रहे।
कर लें, आप कोई आप कोई भी शोबे का नाम लें, आपको उसमें भारत ही लीड करता नज़र आएगा। और एक टाइम था कि जब हम अपने साथ कंपेयर किया करते थे, अब वो दुनिया में टॉप के ऊपर रैंक कर रहा है। डिजिटल पेमेंट्स के अंदर दुनिया में नंबर वन कंट्री है भारत, जो दुनिया की सबसे ज़्यादा डिजिटल पेमेंट्स कर रही है। वजह आपको क्या लगती है कि इतना आगे निकल गया?
मुख्तलिफ या इसके आप कह लें कि राय हैं और स्टेट ऑफ माइंड है, डिफरेंट ओपिनियंस हैं इसमें, कुछ नेगेटिव हैं कुछ पॉजिटिव हैं। अगर तो आप नेगेटिव की तरफ ज़्यादा जाएं तो कह लें कि हमारी गवर्नमेंट की तरफ से बहुत ज़्यादा होता है।
लेकिन भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो उनका आगे निकलना नेगेटिव तो नहीं हो सकता।
डेफिनेटली बिल्कुल भी नहीं है ऐसा, क्योंकि यार देखो आईटी में डेफिनेटली वो आगे है, बिल्कुल है।
हम्म
अगर आप एजुकेशन सेक्टर देखो तो हमें ज़्यादा अकोमोडेट किया जाता है, लेकिन अगर आप उनको देखो तो उनका बच्चा बच्चा इंग्लिश बोलता है, जो कि हमारे यहाँ बहुत मुश्किल है।
ठीक है ठीक है।
लेकिन आईटी बेस्ड में वो लोग बहुत आगे हैं हमसे।
तो गाड़ियाँ अपनी बना रहे हैं वो।
सर एप्पल जो एक बहुत
देखिए, मैं बार बार कहता हूं कि इंग्लिश बोलने का मतलब ये कतई नहीं है कि वो डेवलपमेंट की गारंटी है।
और मैं तो कहूं कि देखिए, इंग्लिश को आप एज ए लैंग्वेज पढ़िए, जैसे हिंदी है, जैसे दूसरी लैंग्वेजेस हैं, वैसे ही अंग्रेजी भी एक लैंग्वेज है। हाँ, अंग्रेजी का फायदा यह है कि वो अब धीरे धीरे कॉमन लैंग्वेज बन गई है एक दूसरे से बात करने में, एक दूसरे को समझने में, तो इसका ये फायदा है। लेकिन इसका ये मतलब कतई नहीं है कि अंग्रेजी पढ़ने वाला बंदा, बोलने वाला बंदा ज्यादा समझदार है दूसरे लैंग्वेज में बात करने वालों से, नहीं है, बिल्कुल नहीं। जापान में आज भी उनकी अपनी भाषा में काम होता है, चीन में आज भी उनकी अपनी भाषा में काम होता है, ये सारे डेवलप्ड कंट्रीज हैं, तो ऐसा तो नहीं है। हाँ, अंग्रेजी सीखनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं। और रही बात, एक इसका और नुकसान भी है जो अंग्रेजों ने और बाकी लोगों ने अंग्रेजी डालकर हमारे में की है, कि आपकी जनरेशंस ना हिंदी से दूर हो गई हैं। उनको हिंदी, आ, मैं एक तरह से कहूं तो उनको शायद अपना नाम भी हिंदी में ढंग से प्रोनाउंस करना नहीं आएगा। आप मेरी बात समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? तो जैसे ही आप अपनी मदर टंग से दूर होते हैं, मैं सिर्फ हिंदी के लिए बात नहीं कर रहा हूं, वो कन्नड़ा भी हो सकती है, वो तेलुगु भी हो सकती है, वो तमिल भी हो सकती है, वो मराठी भी हो सकती है, वो बंगाली भी हो सकती है, वो आप अपनी भाषा तो मस्ट है, अंग्रेजी आप सीख लो, लेकिन सिर्फ अंग्रेजी ही सीखना है, सिर्फ अंग्रेजी में ही सब कुछ करना है और अपनी मदर टंग आप भूलते जा रहे हो, अपनी भाषा आप भूलते जा रहे हो, ये गलत है। क्योंकि अपनी भाषा अगर आप भूलेंगे तो आप अपने कल्चर से हाथ धो बैठेंगे, आपको कल्चर दूर लगने लगेगा, आप उसको कहेंगे अरे यार कौन करने जाए यार, मुझे तो पता ही नहीं रहा, और पीढ़ी दर पीढ़ी ये चीज, ये दूरी बढ़ती जाएगी। तो अंग्रेजी आपकी एडिशनल भाषा होनी चाहिए अपने मदर टंग के साथ, लेकिन प्राइमरी जो आपकी भाषा होनी चाहिए वो आपकी मदर टंग होनी चाहिए, वो चाहे गुजराती हो, चाहे डोगरी हो, व्हाटएवर, जिस हम दुनिया के किसी भी हिस्से में रहते हो और जिस भाषा का भी इस्तेमाल करते हो, वो भाषा हमारी ऑलवेज प्राइमरी होनी चाहिए। सेकेंडरी में आप अंग्रेजी रख लो कम्युनिकेशन के लिए, चीजों को और समझने के लिए, बेहतर ढंग से लोगों से, दूसरे देश के लोगों से बात करने के लिए। बट इस बिना पे मत करिए कि आप अपनी भाषा छोड़ दीजिए, सिर्फ अंग्रेजी पढ़िए। और आजकल वही हो रहा है, जो अंग्रेजी मीडियम के स्कूल्स हैं, बाकी जो हाई फाई स्कूल्स हैं, वहां पर तो मतलब हिंदी बोलना भी गुनाह है। शायद उनका वश चले तो हिंदी का जो पेपर होता है वो भी अंग्रेजी में पढ़ा दें वो। <laughs> Do you know the meaning of सर्वनाम? Give me the introduction of संज्ञा, इस टाइप की बातें होंगी। तो मेरा कहना यह है कि उसको लैंग्वेज की तरह लिया जाए और अपनी जो मूल लैंग्वेज है उससे दूर ना हुआ जाए, ये मेरा कहना है। होपफुली आप लोग मेरा पॉइंट समझ गए होंगे।
मशहूर ब्रांड है, उसकी आउटलेट वहाँ वहाँ ओपन हो गई है।
हाँ, सही बात है।
हमें वो चीज़ दी दी जाती है जो कि 20 साल इस्तेमाल होकर हमारे पास पहुँचती है,
हम्म।
जो कि हमारा एक बहुत बैकड्रॉप भी है। हमें यही वो चाहिए कि हमें इस वक्त आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को ऑन प्रायोरिटी बेसिस रखना चाहिए, ना कि एज़ कम्पेयर टू अभी आप देखें कितने कितने बच्चे होंगे जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की डिग्री कर रहे होंगे?
हम्म।
लोग M B A, accounts, B B A, teaching यहीं जाएंगे, खुद भी तो वो ग्रूम नहीं करते, या हमें कोई ग्रूम करने वाला भी तो नहीं है, कोई बताने वाला भी तो नहीं है।
सर यही वजह है कि जो मोस्टली कंपनीज के सीईओज हैं वो आपको इंडियंस नज़र आते हैं।
दुबई में ज़्यादातर ये है, अगर आप दुबई को भी अगर विज़िट करें, जो कि सिर्फ आप कह लें एक सहरा है, उन्होंने पूरी दुनिया बसा दी वहाँ पे।
हम्म। हम्म।
हमारे पास तो अल्लाह का शुक्र है ज़ख़ायर ही बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी बस एक अलमिया है, हमें सोचना चाहिए।
सर कहा जाता है अमेरिका को भी भारत ही चला रहा है।
यार वो एक देखें कंट्रोवर्शियल सा और जो पॉलिटिकल टॉपिक है, बहुत लंबी बहस है,
हाँ। वैसे आपको नहीं लगता कि जो कंपनी की जो टॉप मैनेजमेंट है जब वो सारी इंडियन ही होगी तो अल्टीमेटली इंडियन ही का मतलब इन्फ्लुएंस होगा ज़्यादा?
ज़रूरी नहीं है। अगर देखो काम करने वाले तो पाकिस्तानी है ना, हमेशा जो है एक बिजनेस टीम वर्क से चलता है।
हम्म। ठीक है।
अगर टीम में पाकिस्तानी ज़्यादा है तो मेजोरिटी होगी, तो अपनी हम कंपनी में
नहीं तो मतलब पाकिस्तानी आप किस लेवल पे कह रहे हैं, मतलब कितने तादाद में अगर इंडियंस की निस्बत देखा जाए?
नहीं, इंडियंस बेसिकली बाहर तो ज़्यादा ही हैं यार। देखो इंटरनेशनल लेवल पे इंडियंस को ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है एज़ कम्पेयर टू पाकी, हमें पाकी कहा कहा जाता है डेफिनेटली।
हाँ। राइट। हाँ।
लेकिन यार ठीक है, हमें थोड़ा बहुत जो है ना गवर्नमेंट की तरफ से और थोड़ा बहुत हमें फंडिंग या सपोर्ट होनी चाहिए, जो कि नहीं है।
ठीक है। हाँ, हमारी गवर्नमेंट ये स्टॉक मार्केट के अंदर उस तरीके से इन्वेस्टमेंट लेके आ रही है, कर रही है काम?
नहीं, मेरा नहीं ख्याल ज़्यादा आ रही है। हमें तो अभी बेसिकली हमें तो अभी अपने डॉलर्स के और बैंकरप्ट के पीछे हम पड़े हुए हैं।
हम्म।
बेसिकली हमें अभी अपनी पार्टीज़ में आपस में इतना क्लैश है, पर्सनल इश्यूज़ की वजह से पूरी गवर्नमेंट, पूरे जो पब्लिक है वो इस चीज़ को सफ़र कर रही है, जो कि नहीं करना चाहिए।
डिफ़ॉल्ट। क्या करंट टाइम में कोई कंपैरिजन है भारत के साथ?
पर्सनल क्लैशेस होते रहते हैं। सॉरी,
करंट टाइम में कोई कंपैरिजन है भारत के साथ?
नहीं, फ़िलहाल तो मेरे जहन में ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन ये कि यार हमें थोड़ा बहुत इस चीज़ को देखना चाहिए।
कोई एक शोबा जिसमें आपको लगता हो हम भारत से भी आगे हैं?
यार अगर आप देखो तो हम हर चीज़ में ही आगे हैं उनसे, सिर्फ बात सिर्फ ये है कि हम ऑन मीडिया दिखा नहीं पाते, हम आईटी में आगे हैं, लेकिन सर बेसिकली वो एडवर्टाइज ज़्यादा करते हैं।
करप्शन में भारत से?
इंटेलेक्चुअल सर सर आप इंटेलेक्चुअल को देखें, आप इंटेलेक्चुअल देखें, आईटी बेस कहाँ से होगा?
सर बहुत बड़ी स्टेटमेंट दे रहे हैं आपके आईटी में हम आ गए हैं भारत से। हाँ।
वो यहीं से होगा ना।
हम्म, ठीक है। तो उनके पास दिमाग नहीं है?
तो सर दिमाग बिल्कुल, लेकिन बंदे तो हमारे ही हैं ना।
वो किस तरह?
किस तरह?
हाँ।
अगर आप ज़्यादातर देखें कंपनीज जो कि यहाँ से आप कह लें कि एम्प्लॉयमेंट लेवल को आप अगर थोड़ा बहुत देखें, यहाँ पर लोग इसलिए भी नहीं टिक पाते क्योंकि उसको अच्छा मुआवजा नहीं दिया जाता।
हम्म। ठीक है।
वकील साहब फंस गए, वकील साहब केस हार भी गए। अरे वकील साहब कुछ तो बोलो, कोई बात आप बोलोगे, कोई दलील दोगे, या तो आप, आप वकील हो, उसके बदले कोई सबूत पेश करोगे ना। आप करोगे हमारे दिमाग ज्यादा अच्छे काम करते हैं, आईटी में हम इंडिया से आगे हैं।
कोई सुन के हंसेगा आप पर वकील साहब, वकालत की डिग्री पर सवालिया निशान खड़े हो जाएंगे आपके। क्या केस लड़ोगे आप अपने कॉर्पोरेट लोगों का? सब फिर वही मैं कहता हूं, हवा हवाई बातें करने में ना पाकिस्तानियों का जवाब नहीं है। कुछ डेटा पढ़ा है आपने? आपका आईटी एक्सपोर्ट पता है कितना है? पिछले साल शायद टू बिलियन डॉलर्स था, टू बिलियन डॉलर्स। इंडिया का एक्सपोर्ट पता है कितना है? आपसे हंड्रेड टाइम्स ज्यादा है, हंड्रेड टाइम्स। और आप हमसे मुकाबला कर रहे हो कि आईटी में हम इंडिया से आगे हैं। अरे कैसे, कहां? आपको पता है कि आपके जो बैंक्स हैं वहां पर, जो आपका बैंक है पाकिस्तान में बैंक है, वो कहां के सॉफ्टवेयर यूज करते हैं? वो इंडियंस के बनाए सॉफ्टवेयर यूज करते हैं। आपकी इतनी औकात नहीं है कि एक ढंग का सॉफ्टवेयर आप बना दें, और बात करते हैं आपकी इंडिया से मुकाबला करेंगे, आईटी में हम आगे हैं। <laughs>
I'll tell you another thing, reality of the world. India की जो बैंकिंग सॉफ्टवेयर है ना, वो काफ़ी पाकिस्तानी बैंकों में चलती है। Like I know two banks जिनमें मैं बैंकिंग करता हूँ, and one of the managers I spoke to, he said जब भी हमें सपोर्ट चाहिए होता है वी स्पीक डायरेक्टली इंडिया, यानी हम uh, कराची वाले हेडक्वार्टर फ़ोन करते हैं, वो इंडिया सपोर्ट वहाँ पे जो टीम होती है उनसे हमारा राब्ता करते हैं, and that's how we get support.
ऐसे वकील हो पाकिस्तान में तो भाई उनके क्लाइंट्स का भैया देख लो, ऊपर वाला ही मालिक है आप लोगों का।
अच्छी पेमेंट जहाँ मिलेगी हम लालची हम चले जाते हैं।
नहीं, आपने कहा दिमाग जो है वो हमारे पास ज़्यादा है और वो अगर देखा जाए तो बंदे तो हमारे ही हैं वहाँ पे भी।
अल्हम्दुलिल्लाह। एग्जैक्टली उनके वो उनको अच्छा पे कर रहे हैं। यही अगर पेमेंट हमें अच्छी हमारे बंदों को की जाए तो शायद हम भी एक दिन आगे हों
लेकिन सर पाकिस्तानी ओरिजिन से कोई नहीं है, सारे इंडियन ओरिजिन से हैं।
सर। लेकिन हमें सिर्फ और सिर्फ मसला सिर्फ यही आता है कि हमें कोई सपोर्ट नहीं मिलती। हम बेचारे जहाँ पर हैं हम वहीं के वहीं रह जाते हैं। थोड़ा सा बैकअप मिले हम कुछ करके दिखाएंगे डेफिनेटली।
एनी लास्ट मैसेज?
बस दुआ होनी चाहिए हमारे लिए, हम सब के लिए कि अल्लाह पाक जो है ना हम पे रहम करे, करम करे।
ठीक है, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम, आपका नाम?
वालेकुम सलाम। मेरा नाम मुदस्सिर।
मुदस्सिर भाई, मुझे ये बताएं कि भाई अभी कह रहे थे कि आईटी के शोबे के अंदर जो है वो दिमाग की अगर बात की जाए तो वो हम लोगों में ज़्यादा है, आप इत्तफाक़ करते हैं इस बात से?
ज़्यादा है भी और मैं इस ये ऐसी स्टेटमेंट है कि बंदा क्लियर कट नहीं कह सकता किसी के बारे में।
चलिए मुझे एक बात बताएं, स्टॉक मार्केट की अगर मैं आपसे बात करूं, एमआरएफ उनकी एक
छोड़ो यार, क्लियर कट क्यों नहीं बातें कर सकते हैं? हम किसी भी चीज का नापते हैं, तुलना करते हैं तो रिजल्ट देखते हैं ना कि इसने क्या रिजल्ट दिया और आपने क्या रिजल्ट दिया। आप कहते हो कि हमारे पास दिमाग ज्यादा है, आप बताओ कि इसका रिजल्ट क्या है, दिमाग ज्यादा है तो।
ये जो कंफ्यूजन वाली स्टेट है ना साला, ये पाकिस्तान के बच्चे बच्चे में कंफ्यूजन है, सबूत रहते हुए भी वो कंफ्यूज रहते हैं। आप बताओ कि दुनिया की सबसे बड़ी टेक कंपनी का सीईओ कोई पाकिस्तानी है? अरे चलो छोटी से छोटी कंपनी जिसका दुनिया में नाम हो, छोटी कंपनी मान लो, उसका सीईओ पाकिस्तानी है। कोई पाकिस्तानी ने कोई ऐसा सॉफ्टवेयर इन्वेंट किया हो जिससे सारी दुनिया हैरान रह गई कि अरे यार ये क्या हुआ भाई, क्या गजब की चीज बना दी। सच बोलना सीखिए आप लोग, सच को स्वीकारिए। जब तक ये सच स्वीकारेंगे नहीं ना, कंफ्यूजन की स्टेट बनी रहेगी और कंफ्यूजन में आदमी तबाह ही होता है, सही फैसले नहीं ले पाता। और कंफ्यूजन तभी होती है जब दिमाग में जो वायरिंग है वो सही से वायरिंग नहीं हुई होती है, गड़बड़ वायरिंग होती है दिमाग की, यानी कि दिमाग कम होता है, कम इस्तेमाल करते हैं। दिमाग तो वैसे सबके पास बराबर होता है, इस्तेमाल आप लोग कम करते हैं। कमाल की बात है यार, मतलब सामने वाला बंदा कह रहा है कि देखो जी ये नीला रंग है, और मैं कहूं नहीं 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 नीला नहीं है तो लाल रंग है, और मैं इसके लिए कह भी दूं ना नहीं आप देखिए आपको देखने का नजरिया गलत है ना, ये नीला नहीं है ये लाल है, मैं आपको कह रहा हूं ना लाल है ये। वही हालत आप लोगों की।
है, उसका पर शेयर जो है वो एक लाख को रीच कर गया है। इंडियन हिस्ट्री में पहली दफ़ा इस तरह देखने में आया है। कितना काम वहाँ पे हो रहा है स्टॉक मार्केट के अंदर? अगर मैं पाकिस्तान की बात करूँ तो हमारी क्या प्रायोरिटी है?
असल में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी पे डिपेंड करता है सारा कुछ।
ठीक है,
तो उधर वो पॉलिटिकली स्टेबल हैं, उनकी गवर्नमेंट है वो पूरा टर्म पूरा करती है अपना, तो इस वजह से मुझे लगता है कि वहाँ पे कंपनीज फ्लरिश करती हैं, वहाँ पे बिजनेस अच्छे चल रहे हैं।
राइट, ठीक है। हम्म।
हमारे यहाँ इंस्टेबिलिटी है जिसकी वजह से इन्वेस्टमेंट भी नहीं आती बाहर से, और फिर बिजनेस, वो बिजनेसमैन ज़रा इनसिक्योर होते हैं, तो वो जिनका इस्टेब्लिश होता है वो भी कोशिश करते हैं कि बाहर शिफ्ट हो जाएं ताकि हम ज़्यादा जनरेट कर सकें प्रॉफिट्स वगैरह। यहाँ पे बिजनेसमैन ज़रा वो उसको कॉन्फिडेंस नहीं है इतना, इस वजह से नहीं चल रहे।
चलें ए, एक सवाल आपसे करूँगा, मतलब बहुत सारे शोबे हैं मैं आपको बता दूं जिसमें भारत लीड कर रहा है और पाकिस्तान से आगे मतलब जो है वो काम कर रहा है, ऑटोमोबाइल हो कोई भी हो, उसमें कोई एक शोबा आप मुझे बताएं जिसमें हम लीड कर रहे हैं और भारत हमसे पीछे है, कोई एक।
बिल्कुल। हम देखें आजकल तो बस लड़ाई झगड़े में ही आ गए हैं उनसे बस, और दूसरी चीज़ ये ऐसी बात है बिल्कुल।
करप्शन है, मतलब कोई ऐसा पॉजिटिव हमारे पास पॉइंट नहीं है जिसमें हम कहेंगे हम भारत से आगे।
हम ऐसा फ़िलहाल अभी इस सिनेरियो के मुताबिक कि अगर हम शायद हमारी जो गवर्नमेंट्स थी ना, अगर वो स्टेबल रहती पिछली दो एक दो गवर्नमेंट्स भी जो गिराई गई हैं या जिस तरह से है, तो हम कुछ शोबों में आगे हो सकते थे कि क्योंकि हमारी आईटी की एक्सपो बढ़ रही थी और उसके अलावा हम मतलब फ्रीलांसिंग में हमारे बहुत सारे फ्रीलांसर्स एशिया में मतलब नंबर वन पे जा रहे थे। उसके अलावा एक्सपोर्ट्स हमारी अच्छी जा रही थी, इंपोर्ट्स हम काबू कर रहे कोशिश कर रहे थे, लेकिन बस वही कि
आप फ्रीलांसर्स की जब बात करते हैं तो मेरे जहन में सबसे पहली चीज़ इंटरनेट आती है।
जी।
अगर देखें तो हमारे पड़ोस की कंट्री में 5G मतलब जो है वो हो रहा है। 4G के सिग्नल आपके पास पूरे आ जाते हैं? क्योंकि मुझे तो प्रॉब्लम होती है।
अभी तक हमें भी होती है प्रॉब्लम ऐसे ही।
तो आप मुझे ये बताएं क्या कहाँ स्टैंड कर रहे हैं हम? मतलब दुनिया को छोड़ें, हम पूरी दुनिया की बात नहीं करते, आपके सियासतदान आपको यूरोप की बात बताएंगे, उसको आप छोड़ें, भारत की
अच्छा, बड़े लोग ये गर्व से बताते हैं कि फ्रीलांसिंग बहुत बढ़ रही है, फ्रीलांसिंग बहुत बढ़ रही है। अच्छा एक बात बताइए, फ्रीलांसिंग पता है क्या है? दिहाड़ी मजदूरी है। तो बेसिकली आप लोग दिहाड़ी मजदूरी करते हैं क्योंकि आप लोगों को परमानेंट जॉब नहीं मिलती, आप लोग इस लायक नहीं है कि परमानेंट जॉब पर रखा जा सके आपको। तो जब आप दिहाड़ी मजदूरी करेंगे तो उसमें क्या होता है कि प्रोजेक्ट आया, कोई काम आया जी चलो कर दिया, वो प्रोजेक्ट खत्म हो गया, कोई नया काम नहीं आ रहा है तो बैठे हुए हैं, पैसे तो मिल नहीं रहे आपको। ये होती है फ्रीलांसिंग। आपको उसने ऐसा कर दिया कि फ्रीलांसिंग गजब का धंधा है। भाई कोई धंधा नहीं है, फ्रीलांसिंग परमानेंट जॉब नहीं है ना। फ्रीलांसिंग में जब काम होगा तब आपके पास पैसे आएंगे, जब काम नहीं होगा तो पैसे नहीं आएंगे, ठन ठन गोपाल फेयर। और जब परमानेंट जॉब में आप होते हैं तो उसमें क्या होता है कि आपको पता है कि महीने के आखिर में मेरे पास इतने अकाउंट में रुपए आ जाएंगे, आपको पता है कि आपके पास काम आता रहेगा, ऐसा नहीं है कि काम आपका, आपके पास काम नहीं है तो पैसे नहीं मिलेंगे। तो आप चीजें प्लान कर सकते हो। फ्रीलांस करके आप चीजें प्लान नहीं कर सकते क्योंकि वो अनसर्टेन है, आपको पता नहीं है कि आगे क्या होगा। हो सकता है कि एक लाख का भी काम आ जाए, हो सकता है कि एक हजार का भी काम ना आए। तो वहां तो बस डिपेंड है ना कि कोई काम आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो बैठा रहिए। इसीलिए <laughs> आपको लगता है कि, इसीलिए आपको दुनिया में ना दिहाड़ी मजदूरों पे काम करा लेते हैं कि यार कौन परमानेंट रखेगा इनको, काम ये वाला है चलो इनसे करा लो, बाकी छोड़ो बाद में देखा जाएगा। और आप लोग बड़े खुश होते हैं कि जी अरे यार फ्रीलांसिंग फ्रीलांसिंग।
बात कर लें, भारत कितना आगे निकल गया
भारत वाकई हमसे ना इस फील्ड में आईटी के लिहाज से वो बहुत आगे निकल गए हमसे।
और ऑटोमोबाइल में
इसमें भी आगे हैं, हम तो कुछ बनाते ही नहीं है खुद।
और एजुकेशन में,
एजुकेशन में बिल्कुल हाँ।
स्पोर्ट्स में। आपने कहा सिर्फ आपने कहा सिर्फ आईटी के हवाले से, तो मैं कहा मैं मतलब
स्पोर्ट्स में हम कह सकते आईटी नहीं, वो ठीक है, मतलब एक ऐसा है कि वो जो प्रोमिनेंट नज़र आता है।
अच्छा स्पेस प्रोग्राम में अगर देखें तो आपको पता है साढ़े तीन सौ सैटेलाइट्स वो लॉन्च कर चुके हैं अब तक, हमने सिर्फ एक दो की हैं, तो कितना आ गया?
जी। हम्म। बहुत आगे हैं वो, हर फील्ड में यार आगे हैं।
आपने कहा आईटी में देख लिया, आप मान जाएंगे हर फील्ड में आ गए।
जी बिल्कुल। आईटी मैंने उस तरह से नहीं कहा था, मैंने कहा था जो आजकल ज़्यादा प्रोमिनेंट है ना वो आईटी के लिहाज से बहुत आगे जा रहे हैं।
ठीक है, वैसे हर शोबे में ही आ गए, हर शोबे में ही।
जी वैसे ही वो काफ़ी हमसे आगे निकल निकल चुके हैं जी बिल्कुल। और बेसिक उनकी वजह यही है कि उनको पॉलिटिकली स्टेबल है, वो कंट्री स्टेबल है इस लिहाज से, तो उधर बिजनेसमैन को कॉन्फिडेंस मिलता है, वो बिजनेस करते हैं लोग, इधर वो नहीं है जी।
कोई आखिरी पे अफसोस होता है वैसे सूरत हाल।
तो स्टेबल पॉलिटिकली किसने बनाया?
हम लोगों ने बनाया, यहां की जनता ने बनाया। इसीलिए यहां पर एक भी बार मार्शल लॉ नहीं लगा, क्योंकि यहां की जनता स्ट्रांग है, यहां की जनता डेमोक्रेटिक है। और यहां में डेमोक्रेसी, आपको पता है कि नहीं कि डेमोक्रेसी जो है वो भारत की ही देन है। बाकी आप पढ़ते रहिए, डेमोक्रेसी भारत की देन है। वैशाली गणराज्य, रिपब्लिक ऑफ वैशाली पहला गणराज्य था जिसे दुनिया का सबसे पुराना रिपब्लिक कहा जाता है। तो इसलिए हमें पता है कि डेमोक्रेटिक वैल्यूज क्या होते हैं। दुनिया चाहे कुछ भी कहती रहे, आज वही डेमोक्रेटिक वैल्यूज हैं जिसकी वजह से हम ये 130 140 करोड़ की जो जनसंख्या है इसको बड़े आराम से चला रहे हैं। पूरा देश ग्रो कर रहा है, डेवलप हो रहा है, आगे बढ़ रहा है, इसलिए क्योंकि हमने अपने डेमोक्रेटिक वैल्यूज को छोड़ा नहीं है। हम लड़ जाते हैं इसके लिए, सरकार कोई भी हो, ऐसा नहीं है कि सारे लोग मोदी जी के पीछे ही पड़ जाएंगे, कोई भी फैसला लेंगे वो तो, ऐसा नहीं है। तो डेमोक्रेटिक राइट्स हमें पता है, हम चुपचाप घर में नहीं बैठे रहते। अगर आ, हमें लगता है कि कोई चीज गलत हो रही है तो आप लोग बैठे रहते हो, आप लोग प्रोटेस्ट नहीं, आप प्रोटेस्ट किस पे करोगे? जी इस्लाम पर खतरा गया, निकलो घर से बाहर, निकलो घर से बाहर निकलो। लब्बैक वाले आ गए और ये ये करना है, फ्रांस के उसके सफीर को बाहर निकालना, निकलो जी घर से बाहर निकलो। कोई घर से बाहर नहीं निकलता कि हमें जी यूनिवर्सिटी चाहिए, हमें कॉलेज चाहिए, हमें रोजगार चाहिए, हमें बिजली चाहिए, हमें पानी चाहिए, हमें टेक्नोलॉजी चाहिए। कोई इसके लिए घर से बाहर नहीं निकलता। और फिर आप कहते हो कि जी वो सब सूबे में आगे, सूबे शोबे में आगे सब चल रहे हैं। क्यों नहीं होंगे हम, ये बताओ ना, क्यों नहीं होंगे? जी हुनर बहुत ज्यादा है जी, अकल बहुत ज्यादा है, और बैठ के घास छील रहे हैं सेवेंटी फाइव ईयर्स से आप। <laughs>
ऐसा ही है, होता है, बिल्कुल होता बहुत।
अपनी देख के कितना लोड शेडिंग है यहाँ पे?
हाँ है।
क्या वजह है कि आज तक पिचहत्तर साल में हमें कहा जाता है ये करेंगे वो करेंगे, लोड शेडिंग से ही बाहर नहीं निकल पा रहे?
बस कोई कोई नहीं बता सकते हम, हमें समझ ही नहीं आती क्या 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 कहेंगे।
आपको लगता है वहाँ की जो लीडरशिप है, जो वहाँ पे नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट है, वो बेहतर है?
कभी ख़त्म हो जाती है। हाँ जी।
अब देखिए आप पाकिस्तानी हैं आपके अंदर।
अब वो अपने जी नहीं नहीं हाँ, वो तो है अंदर, लेकिन गवर्नमेंट होती है अपने लोगों के लिए, तो वो उसके लिए अच्छे हैं वो।
हाँ राइट। और हमारा अगर यहाँ पे जो गवर्नमेंट है उनकी बात की जाए, वो अवाम के लिए।
अगर वो भी गवर्नमेंट लोगों के लिए होती है तो लोग अगर खुश हैं,
चलें लास्ट में मुझे कंपैरिजन बता दें, अगर मैं नरेंद्र मोदी और शहबाज शरीफ का करूं तो आप किसको रेट देंगे अपनी कंट्री की डेवलपमेंट के हवाले से, लॉयल्टी के हवाले से और काम के हवाले से अगर देखा जाए?
इस लिहाज से तो उनकी गवर्नमेंट ने काफ़ी काम जी उनको शायद टाइम भी ज़्यादा मिला है इनका।
नरेंद्र मोदी आ गए,
अब मैं
इन्हें टाइम नहीं मिला, ये इनके पहले बड़े भाई रहे, फिर ये खुद आए, फिर दोबारा।
मैं इसी इस, इस गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ, लेकिन शायद कंपैरिजन इसलिए भी नहीं बनता कि उन्होंने वाकई काम किया अपने मुल्क के लिए, हमारे इधर नहीं हुआ।
हम्म हाँ मतलब एक टाइम था छुपा लेते थे सियासतदान, अब ये चीज़ छुपाई नहीं जा सकती, अब सबको नज़र आ रहा है कि वो आगे निकल गए।
जी बिल्कुल ऐसे ही है, ऐसे ही है, ऐसे ही है।
कोई आखिरी पैगाम देना चाहोगे?
बस यही है कि पाकिस्तान के लिए दुआ करें और ऐसे ही है।
दुआओं पे ही चल रहा है पिचहत्तर साल से,
अब शायद मुझे ये लगता है कि दुआओं पे ही चलने वाला है अब,
आगे भी दुआओं पे ही चलेगा।
जब तक हमें अभी तक तो नज़र नहीं आ रहा कि कुछ।
कितना साल पीछे रह गए हैं हम भारत से?
बहुत पीछे हैं हम, कम से कम बीस साल तो पीछे हैं।
बीस साल। अभी पिछले भाई पचास साल कह रहे थे।
नहीं, इतना इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन बीस साल।
अच्छा, बीस साल है। चलें, बहुत शुक्रिया।
कम से कम सौ साल, वो भी शायद कम बता रहा हूं, सौ साल पीछे हैं आप लोग, हंड्रेड ईयर्स। और ये दूरी कभी कम नहीं हो पाएगी क्योंकि आप लोगों ने उसके लिए अभी तक काम शुरू भी नहीं किया है। काम शुरू भी करते तो लगता है कि चलो यार शुरू कर दिया है, स्पीड अप होगा, तेजी आएगी तो गैप जल्दी से कम होगा। आपके यहां कुछ भी नहीं। ये कैसे मैं मान लूं कि एक तरफ आप कहते हैं कि बड़े हुनरमंद लोग हैं, लेकिन रिजल्ट में पाकिस्तान में पिछले 75 इयर्स में कुछ नहीं दिखा। ये कैसे मैं मान लूं कि दिमाग में आपके यहां के लोग बड़े तेज हैं, लेकिन उसका रिजल्ट में कोई कुछ भी नहीं देखा पाकिस्तान में, कुछ भी नहीं दिखा। आप कहते हैं कि जी हमारे लोग मौजूद हैं, अरे आपके इतना इतने पढ़े लिखे और हुनरमंद लोग हैं जो देश के बाहर जा रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं देश के बाहर जाकर? क्या वो गूगल के सीईओ बन गए हैं? क्या वो आईबीएम के सीईओ बन गए हैं? क्या वो एशियन डेवलपमेंट बैंक के चेयरमैन बन गए हैं? क्या बड़े से बड़े जो कंपनीज है क्या वो उनके अंडर आती है, वो कंट्रोल करते हैं? इंडियंस कर रहे हैं कंट्रोल, क्योंकि इंडियंस में काबिलियत है। और ये मान लीजिए कि आप लोगों में ना हुनर है, ना आप लोगों में काबिलियत है, ना आप लोगों में आप, आप लोगों में माइंड है। आप लोगों को माइंडलेस बना दिया गया है, आपके यहां की जमातों ने आपको माइंडलेस बना दिया है चूरन खिला खिलाकर। और कंपेयर करने चलते हैं, कहां कंपैरिजन है यार, इंडिया और पाकिस्तान का कोई कंपैरिजन ही नहीं है। बंद कर दीजिए आप लोग ये कंपेयर करना। कंपेयर डॉन ब्रैडमैन और सचिन तेंदुलकर का होगा, कंपेयर डॉन ब्रैडमैन और इंजमामुल हक का नहीं होगा। मैं ये नहीं कह रहा कि इंजमामुल हक खराब बैट्समैन थे, लेकिन लीजेंड्स में और एक नॉर्मल प्लेयर में फर्क होता है। इंजमामुल हक लीजेंड नहीं थे। इमरान खान को आप रख सकते हैं उस लीजेंड वाले उसमें कि इमरान खान एक लीजेंड थे क्रिकेट में, बहुत अच्छे ऑलराउंडर थे, बॉलिंग बड़ी जबरदस्त करते थे, बैटिंग भी बहुत अच्छी करते थे। उनका कंपैरिजन कपिल देव से होगा, कपिल देव का इमरान खान से होगा। बाकी एवरेज प्लेयर से, नॉर्मल प्लेयर से नहीं हो सकता ना कंपेयर यार। तो अभी आपकी जो हालत है, इंडिया जो है वो लीजेंड वाले ग्रुप में है और आप जो बॉल के बिलो द एवरेज हो। इनफैक्ट बिलो द एवरेज से भी कुछ होता है क्या, पता नहीं, उससे भी नीचे हुआ और आप कंपेयर करने चलते हो यार।
मैं वही तो कहता हूं, आपने कहा दो तीन सैटेलाइट्स लॉन्च किए आप लोगों ने, आपने लॉन्च नहीं किए, किसी और ने लॉन्च किया आपके नाम पर। हमने लॉन्च किए अपने सैटेलाइट्स। आज भी कुछ सैटेलाइट्स हम अपने भारी सैटेलाइट्स दूसरे देश से करते हैं, क्योंकि अभी तक शायद वो हम डेवलप नहीं कर पाए, लेकिन हम वो काम कर रहे हैं और धीरे धीरे हम काम कर रहे हैं। हमारा जीएसएलवी अब हो गया इस लायक कि बहुत कुछ हम लॉन्च कर देते हैं अब भारी भरकम सैटेलाइट्स भी। लेकिन एक लेवल पे पहुंचने के लिए जो बहुत भारी सैटेलाइट्स है, बीस हजार किलो के, तीस हजार किलो के, उनको भी करना है और वो हम अचीव कर लेंगे, मुझे पता है। इसीलिए हमें इसरो पे बहुत प्राउड है और वो हम कर लेंगे। पाकिस्तान में तो इसके लिए कोशिशें भी नहीं हुई ना। आप बता दो कि पाकिस्तान की सुपारको ने एक कोई रॉकेट लॉन्च किया हो, बता दो आप मुझे, मान जाऊं मैं, जबकि हमारे इसरो से पहले बनाया गया। नहीं, लेकिन इस पर बात नहीं करनी। हाँ, अटारी बॉर्डर पर टांग हमारी ऊपर जानी चाहिए, तो करो भाई टांग ऊपर, किसी दिन टांग ऊपर होगा बस कर से जरासंध टाइप जो भीम ने मारा था ना जरासंध को, इधर से उधर, वही हो जाएगा आपका किसी दिन। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।